वहीं छत्तीसगढ़ में इन दिनों चुनावी खुमार चढ़ा हुआ है। आने वाले दिनों में लोकसभा के दूसरे और तीसरे चरण का मतदान होना है। ऐसे में बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही पार्टियों के बड़े नेताओं का दौरा छत्तीसगढ़ में हो रहा है। इस बार देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 दिवसीय दौरे पर छत्तीसगढ़ आए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा 23 और 24 अप्रैल को है। इस दौरान राजधानी स्थित राजभवन में वो रात्रि विश्राम भी करेंगे। 23 और 24 अप्रैल को वो अलग अलग कार्यक्रमों में शामिल होंगे। प्रधानमंत्री मोदी के प्रवास को लेकर रायपुर पुलिस ने सुरक्षा के कड़े बंदोबस्त किए हैं। करीब 2000 जवानों को तैनात किया गया है। इसके साथ ही 10 से अधिक ड्रोन से सुरक्षा की निगरानी होगी। इस दौरान पीएम मोदी दूसरे चरण की 3 लोकसभा सीटों पर जनसभा को संबोधित करते हुए नजर आएंगे। अपने 2 दिवसीय दौरे के पहले दिन मंगलवार को पीएम मोदी जांजगीर चांपा लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत सक्ती के जेठा मैदान में जनसभा को संबोधित करते हुए नजर आए और अगले दिन 24 अप्रैल को पीएम मोदी अंबिकापुर के लिए रवाना होंगे और वहां भी जनसभा को संबोधित करेंगे।
अब मैं आज फिर से आपके लिए पास आशीर्वाद मांगने आया हूं। तीसरी बार भाजपा सरकार के लिए आपके भरपूर आशीर्वाद लेने के लिए मैं आपके पास आया हूं। पिछले 10 साल में अपना देश बहुत आगे आया है, लेकिन बहुत सारा काम बाकी है। और छत्तीसगढ़ में तो मुझे पिछली सरकार ने मेरे कोई भी काम यहां आगे बढ़ने ही नहीं दिए। अब विष्णुदेव जी है तो वो काम भी मुझे पूरे करने हैं। 10 साल आपने मुझे देखा है, मैं लगातार आपके लिए दौड़ता रहता हूं कि नहीं दौड़ता रहता हूं, काम करता रहता हूं कि नहीं करता रहता हूं, एक भी छुट्टी लिए बिना काम करता हूं नहीं करता हूं, भरपूर मेहनत करता हूं कि नहीं करता हूं, और सब आप ही के लिए कर रहा हूं ना। मुझे बताइए, आपके लिए कर रहा हूं ना, मेरे लिए तो नहीं कर रहा हूं ना। बाकी नेताओं को तो अपने बच्चों के लिए कुछ करना होता है, मोदी के लिए तो आप ही मेरा परिवार है।
इस खबर पर तमाम जानकारी के साथ छत्तीसगढ़ से स्टेट हेड अनिल पुसदकर जी हमारे साथ जुड़ गए हैं।
अनिल जी, जिस तरीके से देखा गया कि छत्तीसगढ़ में प्रथम चरण का जब चुनाव हुआ तो उससे पहले हर पार्टी के दिग्गज नेताओं ने बड़ी बड़ी रैलियां की, रोड शो किए और जनता को लुभाने में कोई भी प्रयास नहीं छोड़ा। और अब जब दूसरे चरण का मतदान नजदीक है तो फिर से एक बार दोबारा बड़े बड़े नेता वहां पहुंच रहे हैं और बड़ी रैलियां कर रहे हैं और प्रचार प्रसार के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद छत्तीसगढ़ के दौरे पर पहुंच गए हैं। तो क्या लगता है कि प्रथम चरण के बाद अब जो दूसरा चरण होने वाला है, इस पर इसका क्या कुछ असर देखने को मिलेगा?
नहीं, देखिए आकांक्षा, प्रधानमंत्री इस बार जो है वो खुद ही लीड कर रहे हैं। देखिए दूसरी पार्टियों में जो है लीडर बहुत सारे हैं, समझ नहीं आ रहा कौन किसको लीड कर रहा है, लेकिन यहाँ जो एंकर का काम जो कर रहे हैं प्रधानमंत्री खुद कर रहे हैं, खुद वो एक एक सीट पर नजर रखे हुए हैं। और छत्तीसगढ़ की जो पहली जो चरण की सीट थी बस्तर, वो बहुत सेंसिटिव सीट थी, नक्सल प्रभावित सीट थी और वो कांग्रेस का गढ़ था, तो कांग्रेस के गढ़ में भी उन्होंने जो है दस्तक दी थी। और आज जो है धमतरी जिले में एक क्षेत्र आता है, महासमुंद विधानसभा लोकसभा सीट की है जो है, वहां उनका सभा थी और एक जांजगीर चांपा लोकसभा में है। और कल वो रात्रि विश्राम यहाँ रुककर कल जो है सरगुजा लोकसभा में अपना दौरा करेंगे।
जी
तो 2 दिन पहली बार जो है प्रधानमंत्री छत्तीसगढ़ को दे रहे हैं। और छत्तीसगढ़ में भी उन्होंने जो है आज भी जो है सभाओं में जो है जो कांग्रेस के मैनिफेस्टो पर ही दांव खेला है और पूरी की पूरी ताकत उन्होंने उस पर लगाई थी।
जी
और आज भी जो है उन्होंने जो है ओबीसी और साहू वोट को वोट बैंक पर नजर रखते हुए कहा है कि जो है कांग्रेस ने साहू और ओबीसी समाज को गाली दी, हमने ओबीसी जो है उस कमीशन को जो है संवैधानिक दर्जा किया। तो कहीं ना कहीं जो देखा जाए तो वो चूक नहीं हो जाए ये देख रहे हैं। 400 पार का जो है वो टारगेट बहुत बड़ा टारगेट है। देखिए सीट जहां बढ़ सकती है वहां बढ़ सकती है, लेकिन छत्तीसगढ़ में तो 11 में 9 पहले ही थी, तो अब ज्यादा से ज्यादा कितनी बढ़ेंगी, 2 ही बढ़ेंगी, लेकिन उस 2 को भी वो कहीं से चूक ना हो जाए इसलिए पूरी ताकत लगाए हुए हैं।
जी बिल्कुल।
और ये प्रधानमंत्री बनने के बाद शायद ये पहला मौका हो रहा है कि जब प्रधानमंत्री छत्तीसगढ़ में जो रात्रि विश्राम करेंगे। और कल सुबह ही वो फिर सरगुजा जाएंगे। सरगुजा में एक बड़ी सभा है जहां पर भाजपा ने जो है अपना इस बार जो है प्रत्याशी बदल दिया है। पिछली बार कांग्रेस से आए जो चिंतामणि महाराज है, जिनका वहां आश्रम है और बड़ा अच्छा प्रभाव है, उनको उन्होंने टिकट दी है और उस पर भी वो पूरी ताकत लगा रहे हैं।
जी
जी आकांक्षा,
जी सर, जैसा कि हमें पता है कि छत्तीसगढ़ में 3 चरणों में मतदान होना है। पहले चरण का मतदान अब पूरा भी हो गया है और कहीं ना कहीं जिस तरीके से बड़े नेता चुनावी हुंकार भरते हुए भी नजर आ रहे हैं, तो क्या लगता है कि पहले चरण का जो मतदान प्रतिशत था उसमें कुछ बदलाव इस बार देखने को मिलेगा?
पहले का जो मतदान कम हुआ वो चिंता का विषय है और इस बार भी जो है वो ताकत तो लगा रहे हैं। देखिए कांग्रेस से भी जो है प्रियंका गांधी जो है कल यहाँ राजनांदगांव लोकसभा सीट पे उन्होंने जो है जनसभा की थी। राजनांदगांव लोकसभा जो है सीट हाई प्रोफाइल सीट है, रमन सिंह का इलाका है, पूर्व मुख्यमंत्री और पिछले मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जो है कांग्रेस के, वो वहां से चुनाव लड़ रहे हैं। तो कोशिश सभी की यही है, अधिकारी भी जो है, प्रशासन भी जो है, चुनाव आयोग भी जो है चिंतित है। और 2% 3% की जो गिरावट छत्तीसगढ़ में भी आई थी, देखने में मिली थी पिछले पहले चरण में, तो वो ऐसा लगता है कि चिंता का विषय है सरकार के लिए भी, भाजपा के लिए भी, और इलेक्शन कमीशन के लिए भी।
जी
तो ताकत तो सभी लगा रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि प्रधानमंत्री का जो है 2 दिन का पहली बार दौरा हो रहा है यहाँ पर, पहली बार वो 2-3 लोकसभा क्षेत्र को एक साथ कर रहे हैं।
जी।
जी
वही अनिल जी, अगर बात करें तो चुनाव के मद्देनजर चुनाव के आगाज से पहले ही जो दल बदलने का सिलसिला है वो लगातार देखा जाता है और इस बार भी इस तरीके का जो दौर था वो लगातार देखने को मिलेगा। तो क्या लगता है कि आगे भी ये सिलसिला जारी रह सकता है? कई नेता जो हैं वो अपना पाला बदल सकते हैं या दल बदल सकते हैं?
देखिए, अब ये दल बदल और आना जाना ये सब लगा रहेगा और नेताओं का जो है वो जो है हर सीट पर जो है नेताओं की नजर है और कोशिश कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ जो है वैसे भी प्रतिष्ठा का प्रश्न है यहाँ भाजपा के लिए, क्योंकि अभी हाल ही में उन्होंने विधानसभा का चुनाव बहुत धमाकेदार जीत हासिल की थी, सरकार बनाई थी और सरकार बनाने के बाद अगर वो हारती है, यहाँ पे लूज करती है तो बहुत दिक्कत की बात होगी।
जी जी
लेकिन पिछली बार भी अपन ने देखा तो 2019 में भी जो है विधानसभा चुनाव हार जाने के बाद, भाजपा के सरकार चली जाने के बाद भी जो है लोकसभा का जब चुनाव हुए थे तो 11 में से 9 सीटें जीती थी, तो इसलिए यहाँ पर बहुत कंफर्टेबल नजर आ रही है।
जी
और फिर छत्तीसगढ़ में जो है भाजपा ने सारे दो प्रत्याशी को छोड़ के सारे प्रत्याशी जो है उनकी टिकट काट दी है, चेहरे बदल दिए है, तो बदलाव भी है। और एक अप्रत्याशित जो दांव खेला है, पिछली बार भी जो है नए चेहरे थे, इस बार पहली बार सांसद बने थे राजधानी से सुनील सोनी, उनका टिकट काटकर यहाँ के जो विधानसभा के बड़े जो नेता है, कद्दावर मंत्री रहे और बृजमोहन अग्रवाल, उनको टिकट दे दिया। तो ये सब मतलब कहा जा सकता है कि भाजपा जो है इस चुनाव को बहुत सीरियसली ले रही है। मोदी 3-0 यानी सर तीसरी बार सरकार में आने के लिए, मोदी की तीसरी सरकार, तीसरी पारी के लिए भाजपा पूरी ताकत लगा रही है, सारे कैलकुलेशंस देख रही है, कहीं कोई चूक ना हो जाए, जातिगत समीकरण से लेके जो है जो अब जो भाषण भी जो है वो भी काफी उग्र होता जा रहा है, भाषा भी काफी तल्ख होती जा रही है।
जी जी
और कहा जा सकता है कि अब ये जो है ध्रुवीकरण वर्सेस तुष्टिकरण की लड़ाई चालू हो गई है। अब ये ध्रुवीकरण वर्सेस तुष्टिकरण में सीधे सीधे कहा जा सकता है हिंदू वर्सेस मुस्लिम का, लेकिन छत्तीसगढ़ में मुस्लिम की आबादी बहुत कम है, तो नगण्य है करीब करीब, तो इसलिए यहाँ पर <clears throat> सीधे मुस्लिम को तो नहीं लिया जा रहा है निशाने पर, लेकिन ओबीसी को गाली देना और कांग्रेस का जो है ओबीसी को किनारे कर देना या साहू समाज के लिए जो है कांग्रेस की जो उपेक्षा है, इस सब चीजों को गिनाकर जो है कोशिश की जा रही है कि कैसे भी हो, एट मतलब किसी भी कीमत पर भाजपा यहाँ 11 में से 11 सीट हासिल करने के लिए आमादा है और वो कहीं चाहती, वो नहीं चाहती कि उससे कोई चूक हो जाए। इसलिए प्रधानमंत्री का दौरा जो है एक अभी जो है पिछली जो एक पहले चरण की जो एक सीट हुई थी चुनाव, उसमें कर चुके हैं दौरा वो आमाबल में जो है, और उसके बाद अमित शाह लगातार दौरा कर रहे हैं यहाँ पे।
जी
तो देखिए अब जगत प्रकाश नड्डा भी यहाँ पे ताकत लगा रहे हैं। तो जो स्टार प्रचारक है वो तो पूरी ताकत लगा ही रहे हैं और ये मैं नहीं समझता करके कि इसमें भाजपा की ओर से कहीं कोई कमी कसर कोट कसर दिख रही है। लेकिन हाँ, कांग्रेस तुलनात्मक रूप से जो है वो उनके ना अभी तक ना राहुल गांधी का दौरा हुआ है। हाँ, एक बार प्रियंका गांधी जरूर कल आके जा चुकी है। बड़े नेताओं की भी जो है, भूपेश बघेल भी अपनी ही लोकसभा में घिर गए हैं, नहीं तो वो विधानसभा में अकेले ही पूरे जो 90 विधानसभा सीटों का जिम्मा संभाले हुए थे, तो वो भी इस बार जो है लोकसभा से निकल नहीं पा रहे हैं।
जी।
तो कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए दिक्कत तो दिखती है। जी
वहीं अनिल जी, अगर छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ नक्सली इलाका माना जाता है और कहीं ना कहीं पहले चरण का मतदान जिस तरीके से 19 अप्रैल को संपन्न हुआ है तो सुरक्षा के लिहाज से काफी अच्छे प्रबंध किए गए थे। तो क्या लगता है आगे आने वाले दूसरे चरण के लिए या तीसरे चरण के लिए किस तरीके से मुस्तैदी रहेगी प्रशासन की, या यूं कहें कि सुरक्षा के इंतजाम के लिए क्या कुछ अहम प्रबंध किए जा रहे हैं?
नहीं, आकांक्षा, आपका सवाल जायज है। देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण था। पहले चरण की जो पहली सीट थी बस्तर, पहले चरण में एक ही सीट पर चुनाव हुआ था बस्तर पे, उसमें 192 सीट जो है संवेदनशील है, 192 बूथ जो है संवेदनशील थे और 72 बूथ अति संवेदनशील थे। तो आप बताइए, 250 करीब करीब बूथ जो है वो संवेदनशील और अति संवेदनशील की श्रेणी में आते थे, जो नक्सल प्रभावित एरिया है, और जहां पर 2 दिन पहले ही, मतदान के 2-3 दिन पहले ही जो है पुलिस ने एक बहुत बड़ा एंटी नक्सल मूवमेंट चलाया था, जिसमें 29 जो है नक्सलियों को न्यूट्रलाइज किया गया था।
जी
तो 29 नक्सलियों को न्यूट्रलाइज करने की ये घटना छत्तीसगढ़ की सबसे बड़ी घटना है। इतना बड़ा मूवमेंट के बाद भी जो है नक्सलियों की ओर से जो है कोई उसका रिफर्केशन नहीं दिखा और जो उसका रिएक्शन सामने नहीं आया। जबकि विधानसभा चुनाव में 3-3 विधानसभा जो क्षेत्र है, बीजापुर, कोंटा और अन्य एक दो इलाकों में भी छिटपुट जो है उन्होंने वारदात की थी। रोड और ओपनिंग पार्टी पर भी जो है फायरिंग हुई थी, पुलिस जो पोलिंग पार्टी है उसको भी उन्होंने निशाना बनाया था। तो ऐसी स्थिति में जो इस बार जो लोकसभा चुनाव में पहले चरण की जो संवेदनशील सीट थी बस्तर, वहां तो बहुत सफलतापूर्वक जो है चुनाव कराया है इलेक्शन कमीशन ने। इलेक्शन कमीशन इसके लिए बधाई का पात्र है और जो प्रशासन भी है, स्थानीय प्रशासन जो है वो भी इसके लिए बधाई का पात्र है। जी आकांक्षा। और अब जो है दो सीट जैसे महासमुंद और राजनांदगांव है जो, इसमें जरूर कुछ क्षेत्र जो है वो नक्सल प्रभावित है, लेकिन उसके लिए पूरे जो है तैयारी की गई है, चाक चौबंद बिल्कुल तैयारियां हैं और कहीं से कोई चूक नहीं हो सकती ऐसा लगता है।
जी अनिल जी, एक आखिरी सवाल आपसे लेना चाहेंगे। जिस तरीके से आप जनता का रुख भी देख रहे होंगे कि लगातार जो बड़े दिग्गज नेता हैं।
परिंदा भी पर नहीं मार सकता। आज भी जो है प्रधानमंत्री जो रायपुर में रुकेंगे रात को, रात्रि विश्राम है, तो 1000 पुलिस की अलग से पुलिस बल की व्यवस्था है, 2000 पुलिस बल जो है वो पूरे चारों इलाके में छाएंगे। एक बड़े एरिया को जो है रिजर्व एरिया मान लिया गया है। फिर जो है जो इसमें जो है एडवाइजरी भी जो है जारी कर दी गई है। तो कहीं से कोई चूक प्रशासन करता हुआ दिख नहीं रहा है और सारी तैयारियां जो है बहुत अच्छे स्तर के है। और पहले जो चरण की जो पहली सीट बस्तर में जो चुनाव हुआ वो बहुत सफल चुनाव रहा, उसके लिए प्रशासन बधाई का प्राप्त है। जी
वहीं अनिल जी, आपसे एक आखिरी सवाल लेना चाहेंगे कि जिस तरीके से आप लोग जनता का रुख भी देख रहे हैं, क्योंकि जितने भी बड़े दिग्गज नेता हैं वो जनता को लुभाने के लिए हर तरह से प्रयास कर रहे हैं, तो जनता का मूड किस ओर जाता हुआ आपको दिख रहा है?
<laughs> देखिए, ये आपका सवाल बड़ा इंटरेस्टिंग है। जनता का मूड तो अब कोई कह नहीं सकता, कोई भांप नहीं सकता जनता। और दूसरी बात, अब जो है साक्षरता दर भी बढ़ी है और वोटर भी बहुत सावधान हो गया। आप पूछिए किसको देगा तो आप ही बताइए कहता है। तो और सबसे बड़ी बात क्या है, गर्मी भी है तेज, और कहीं कोई जो इलेक्शन कमीशन की जो सख्ती है खर्च की सीमा पर जो नजर रखती है, तो उससे ऐसा लगता है कि इलेक्शन बेहद ठंडा और बेहद नीरस टाइप का चल रहा है। सारी गर्मी जो